हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Cricket Expert में। दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच चल रहे टेस्ट सीरीज के दूसरे टेस्ट मैच के दूसरे दिन कल खेल खत्म होने तक भारत ने जहां एक तरफ पहली पारी में तीन रन पर ऑल आउट हो गई, वहीं इंग्लैंड टीम भी संघर्ष कर रही है वापसी में और तीन विकेट के नुकसान पर 119 रन बना ली है। उनके कप्तान जो रूट और जॉनी बेयरस्टो क्रीज पर टिके हुए हैं। लेकिन दोस्तों, पहले टेस्ट मुकाबले के बाद ही दूसरी टेस्ट मैच में बारिश कहीं ना कहीं डिस्टर्ब कर रही है खेल को। तो आज के इस मैच में हम देखेंगे कि बारिश की क्या संभावना है मैच के तीसरे दिन। इससे पहले दोस्तों आपसे कहना चाहेंगे, चैनल अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन का बेल जरूर दबा लीजिए, क्योंकि चैनल के माध्यम से क्रिकेट संबंधी सारी छोटी बड़ी अपडेट देने के साथ साथ बेस्ट ड्रीम इलेवन टीम बिल्कुल फ्री में दी जाती है। तो अभी चैनल तुरंत सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन का बेल दबाना बिल्कुल भी ना भूलिए, ये बिल्कुल फ्री है और अगर आप क्रिकेट को पसंद करते हैं तो ये चैनल आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद है। तो चैनल अभी तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। आइए अब देखते हैं लॉर्ड्स के लंदन के मैदान में दूसरे टेस्ट के तीसरे दिन मौसम क्या करने वाला है, क्या अपडेट रहने वाली है, बारिश की क्या संभावना है, उस पर एक नज़र डालते हैं। दोस्तों, लंदन के मौसम के बारे में बताने से पहले आपको बता दें कि यहाँ का टाइम जोन भारतीय टाइम जोन से लगभग साढ़े पाँच घंटा पीछे है। तो जो भी जानकारी दी जा रही है ये लंदन के टाइम जोन से दे रही दी जा रही है। मतलब अगर मैच भारत में साढ़े तीन बजे शाम को शुरू होता है तो उस समय लगभग लंदन में दस बज रहे होते हैं। तो इस हिसाब से देखा जाए तो आज का दिन मोस्टली मौसम साफ रहेगा, बारिश की कोई खास संभावना नहीं दिख रही है। लेकिन हालांकि इंग्लैंड में मौसम बहुत तेज़ी से परिवर्तित होता है और अकस्मात ही कोई भी चेंजेज हो जाते हैं, लेकिन फ़िलहाल जो अपडेट दिख रहे हैं तो बारिश की कोई खास संभावना नहीं है। दस बजे जब मैच शुरू होना है तब लगभग दस परसेंट बारिश की उम्मीद ज़रूर जताई जा रही है, लेकिन इसका कोई मायने नहीं है। दस परसेंट कोई बहुत कम होता है और कोई उम्मीद नहीं रहती है कि दस परसेंट पर बरसात हो जाए। हालांकि अभी मैच होने में काफ़ी पर्याप्त समय है और अगर इसकी संभावनाएं बढ़ती हैं तो थोड़ी बहुत बरसात हो भी सकती है, लेकिन फ़िलहाल अभी इस अपडेट के साथ कहना बेहद मुश्किल है कि आज भी दिन में बरसात होगी। बाकी समय धूप खिले रहने की उम्मीद है, लगभग 16 डिग्री टेम्परेचर तापमान रहने की उम्मीद है और काफ़ी अच्छा खुशनुमा सुहावना मौसम रहने की उम्मीद है। तो हम उम्मीद करते हैं कि मैच आज का दिन पूरा हो और न सिर्फ मैच पूरा हो, भारतीय टीम अपनी पकड़ को और मजबूत बनाए। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अब हम आपसे कल मिलेंगे कल के मौसम अपडेट को लेकर। तब तक आपसे कहना चाहेंगे, चैनल अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन का बेल जरूर दबा लीजिए। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।